नमस्कार दोस्तों, आप सबको ममता की ज़िंदगी में प्यार और ममता भरी स्वागत है। मैं हूं ममता शंकरी। आज बहुत दिन के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ, आप लोगों के सामने आ रही हूँ, Vlogs बना रही हूँ। थोड़ी दिन ब्रेक ले ली थी मैंने, पंद्रह दिन एक महीना ही हो गया। थोड़ा सा तबीयत ख़राब था, मतलब बैक पेन भी था और आँख में दर्द शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा दर्द शुरू हो गया। और दूसरी चैनल का तो डिसकंटिन्यू कर नहीं कर सकती, बहुत पीछे हो गया वो चैनल, तो उसमें थोड़ा सा वीडियो डाल रही थी कभी-कभी, तो इसमें नहीं डाल पाई, तो सॉरी। अभी आगे से अच्छे से डेली आ जाएगा, ये Vlogs करूँगी, अभी रेगुलरली Vlogs करूँगी। सपोर्ट कीजिएगा आप लोग, बने रहिएगा मेरे चैनल पे। और मुझे आंख में बहुत दर्द शुरू हो गया तो मेरे बच्चों ने डांटने लगे कि अब मत करो, तो अभी तो थोड़ी दिन टाइम, थोड़े टाइम के लिए ब्रेक ले लो। मतलब फ़ोन बहुत ज़्यादा देखने से ना आंख में दर्द होता है मुझे, वो रेडिएशंस बहुत दर्द कर देती है, दर्द देती है। तो मेरे बेटे ने बोला कि अभी आगे करना है तो ये ब्लू लाइट फ़िल्टर का चश्मा ले लेंगे। उसके बाद वैसे भी पावर है मुझे, पास का भी है दूर का भी है, तो एक बार टेस्ट करके फिर ब्लू लाइट फ़िल्टर्स डाल के फिर बनाना, वीडियो बनाना। नहीं तो उस चैनल का इस चैनल का पूरा वीडियो बना के फिर एडिट करके पूरा दिन फ़ोन पे ही हो जाता है, तो वो आँख में बहुत दर्द होता है। फिर रात में नींद नहीं आती है ज़्यादा फ़ोन देखने से, रात को शाम तक, शाम को ज़्यादा फ़ोन देखने से रात को फिर नींद नहीं आती है, बार बार उठ जाती हूँ, मतलब प्रॉब्लम हो जाता है उसके वजह से। तो ब्लू लाइट फ़िल्टर डालने से थोड़ा सा आँख के लिए अच्छा है। तो बेटे ने ज़बरदस्ती रुकवा दिया मेरा <laughs> और उसके बाद ब्लू लाइट फ़िल्टर लगवा के अभी ये नया चश्मा है, पावर भी थोड़ा सा दूर का ज़्यादा बढ़ गया, वैसे पूरा दिन फ़ोन देख रही थी। तो अभी इसको डालने से, ब्लू लाइट फ़िल्टर डालने से पावर नहीं बढ़ता, थोड़ा सा हो जाता है। ख़राब ख़राब ही है फ़ोन देखना, अच्छा नहीं है, फिर भी ब्लू लाइट फ़िल्टर रहने से थोड़ा सा बेटर है, बिना इससे देखने से ये अच्छा है। एंटी ग्लेयर और ब्लू लाइट फ़िल्टर दोनों हैं। तो ये नया चश्मा है, बेटे ने करवा दिया, बनवा दिया इसको। तो अभी शुरू करूँगी, अभी रेगुलरली आ जाएगा मेरा Vlogs आ जाएगा, आप बने रहिएगा।
और मुझे टाइम भी बहुत कम मिलता है। हम चार लोग बड़े लोग हैं तो घर में काम भी बहुत ज़्यादा होता है, खाना बनाना, बर्तन भी बहुत ज़्यादा होता है। चार लोग लोग ज़्यादा होते ही बर्तन ज़्यादा होता है, काम करने वाली मैं अकेली हो गई। बेटी का कॉलेज का काम भी होता है और कुछ कुछ उसका तो बहुत ज़्यादा होता है। बेटा तो ऑफिस का वर्क में बिज़ी है, तो मैं अकेले करना होता है, तो टाइम नहीं मिलता है। फिर हमारा खाना बनाने में ना टाइम बहुत ज़्यादा मिलता लगता है, टाइम ज़्यादा लगने वाला चीज़ है हमारा खाना जो है। जो आप लोगों का जैसे रोटी सब्जी बनाने में जो टाइम लगता है उससे ज़्यादा टाइम लगता है हमारा चावल सांभर बनाने में। हमें तो तीन तीनों टाइम चावल सांभर ही है। और मेरा भी तबीयत थोड़ा अभी थोड़ा कम है, मतलब ब्लड शुगर डिटेक्ट हो गया अभी दो महीने से पहले, मुझे शुगर है, डायबिटिक है करके पता चला। तो उसके लिए अभी आदत नहीं है ना हमें, मतलब ये रिस्ट्रिक्शन करके। मैं तो बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं, मैं पहले से बोल चुकी हूँ ना, हम लोग बहुत ज़्यादा मीठा खाने वाले हैं। मुझे तो बहुत पसंद है मीठा, हर Sweets खाते हैं, हर चीज़ खाती हूँ, उसको छोड़ के बहुत मुश्किल होता है कंट्रोल करने के लिए। और दो टाइम वॉकिंग जाना ही है, आधा आधा घंटा वॉकिंग जाना है तो आके थोड़ा सा थक जाती हूँ, फिर एक घंटा लग ही जाता है पूरा इधर उधर जाने से पहले आके करके एक घंटा वेस्ट उसमें जाता है। दो टाइम है तो दो घंटा उसमें गए, तो टाइम भी नहीं मिलता है मुझे अभी। वॉकिंग भी जाना बहुत ज़रूरी, नहीं जाती हूँ तो बच्चे डांटने लगते हैं, भगा देते हैं। फिर भी आज नहीं गई, कुछ काम कर रही थी, अभी कल सुबह फिर से जाऊँगी तो गुस्सा करेंगे, बच्चे गुस्सा कर रहे थे अभी, डांट रहे थे मुझे, मुझे बैठने देंगे नहीं वो। आप यूट्यूब बनाओ कुछ भी करो, लेकिन वॉकिंग तो जाना ही है, तो बिल्कुल नहीं मानेंगे मेरे बच्चे। तो दोनों बच्चे मुझे बहुत बहुत सपोर्टिव है, मतलब वो डांटते हैं, मतलब मेरे अच्छे के लिए डांटते हैं ना, तो दोनों बच्चे मेरे लिए बहुत सपोर्ट करते हैं, मेरा सेहत के लिए बहुत ख्याल रखते हैं। तो वो टाइम मिलता है तो मदद भी करते हैं मेरे काम में। लेकिन उन लोग तो बिज़ी है अभी आजकल के, बस बच्चे हैं, वो पढ़ाई छोड़ के तो मैं घर का काम नहीं बता सकती मेरी बेटी को, बोल नहीं सकती घर का काम करो। और बेटा भी ऑफिस छोड़ के थोड़ी करेगा, ऑफिस का काम होता है, पूरा दिन ऑफिस में बिज़ी होता है, तो नहीं हो पाता है। आ, इसीलिए मुझे नहीं हो, मैं नहीं कर पा रही हूँ। अभी तो टाइम मिलेगा, अभी मतलब एक आदत हो गया। अभी शुरू शुरू में क्या है ना, हम तीनों टाइम चावल खाने वाले हैं, चावल छोड़ना बहुत मुश्किल है, शुगर के लिए चावल अच्छा नहीं होता है। तीनों टाइम रोटी या रागी, गेहूँ, रागी ये सब खा सकते हैं, ज्वार ये सब खा सकते हैं। ये खाने के लिए आदत नहीं है मुझे, तीनों टाइम एक टाइम तो खाना चावल खाना ही होगा, एक टाइम तो खा, खाती हूँ दिन में एक बार तो खाती हूँ, नहीं तो नहीं हो पाता है मुझे, बचपन से वही आदत है ना।
जैसे आप लोग बिना रोटी के थोड़े रह सकते हैं, जैसे हम भी बिना चावल का नहीं रह सकते हैं। तो फिर उसके लिए आदत डालना होता है, कुछ कुछ बनाना होता है। फिर बेटी के लिए भी थोड़ा सा तबीयत ख़राब था, थोड़ा खून का कमी जो एनीमिक थी, तो उसके लिए भी कुछ बना के खिलाने लगी मैं, मतलब कुछ आयरन सब्जियां और सब कुछ उसके लिए उसके हिसाब से खाना बनाने लगी। ये सब करके उसमें कंसंट्रेट करके फिर व्लॉगिंग तो <laughs> छुट गया है मेरा। तो अभी शुरू कर रही हूँ। अभी एक सेट हो गया, दो तीन महीना हो गया, शुगर भी कंट्रोल में है, तो आदत भी हो गया, एक सेट हो गया। अभी फिर से शुरू करेंगी करूँगी। तो आप लोग सपोर्ट करेंगे ये उम्मीद करती हूँ मैं, आप लोग सपोर्ट कीजिएगा, ज़रूर करेंगे। तो आगे कल से फिर से मैं कुकिंग ब्लॉगिंग भी, मतलब फूड ब्लॉगिंग, जो हमारा खाना, हमारा तरीके का खाना, ये सब का शेयर करूँगी मैं, ये सब चीज़ों का। तो मैं ये हमारे खाने में ना टाइम लगता है, जो मैं कभी कभी क्या होता है ना, लेट होने से आपका खाना बनाती हूँ, रोटी बनाती हूँ, रोटी सब्जी बनाती हूँ। कुछ एक सब्जी हो तो सब्जी जल्दी बना लेती हूँ और आटा गूँथ के रोटी बनाती हूँ। लेट होने से मतलब कुछ दोपहर का मेरे हस्बैंड को जाने के लिए टाइम हो गया, लेट हो गया, मेरे से नहीं हो पाया, टाइम से खाना नहीं बन पाएगा हो तो मैं रोटी सब्जी बनाती हूँ। नहीं तो चावल बनाने के लिए, चावल पकने के लिए टाइम लगता है, सांभर के लिए सब्जी काटना, नारियल घिसना, उसको पीसना, ये सब हो जाता है। बर्तन भी बहुत ज़्यादा होता है, पानी कम हो तो भी ऐसा करते हैं। अभी इस घर में आने के बाद इतना नहीं हुआ, पहले होता था। पानी नहीं आया एक दिन, कम है पानी, तो मैं नॉर्थ इंडियन डिश बनाती हूँ, क्योंकि हमारे डिश में ना बर्तन बहुत ज़्यादा होता है, पानी धोने के लिए बहुत ज़्यादा होता है, पानी ज़्यादा चाहिए होता है, इसीलिए मैं कम बर्तन के लिए रोटी सब्जी बनाती हूँ, कम बर्तन यूज़ हो जाता है, ये सब बनाती हूँ मैं। मतलब हमारे खाने में टाइम भी बर्तन भी दोनों ज़्यादा लगती है। डोसे बनाने में भी बहुत टाइम लगती है। हम चार लोग बड़े लोग हैं, चार लोगों को भी बनाना है तो एक घंटा तो चाहिए चाहिए रोटी के डोसे के लिए, तो इसीलिए टाइम लगता है। टाइम भी मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, टाइम पे करके देना होता है। फिर क्या है ना, अभी लॉकडाउन में सभी घर में है तो मेरा हमारा टाइम टेबल ही चेंज हो गया। मतलब सुबह उठते ही हाँ सभी घर में है ना, मेरे हस्बैंड को तो सेकंड शिफ्ट है, दो बजे जाएंगे, डेढ़ बजे या दो बजे जाएंगे, तो सुबह जल्दी नाश्ते का कोई चक्कर नहीं है, थोड़ा सा आराम से उठ जाती हूँ। पहले तो साढ़े पाँच बजे उठ उठती थी, अभी तो छः साढ़े छः तक होने लगा अभी। तो बाद में एक एक करके लेट हो जाता है, वॉकिंग जाके आते ही एक घंटा उसमें चला जाता है, ये सब हो जाता है। तो आराम से बना रही हूँ <laughs> इसीलिए अभी तो फिर सेट हो गया पूरा।
मतलब फिर से आदत हो गया। अभी नेक्स्ट मंथ से बेटी को कॉलेज भी शुरू हो जाएगा, ऑफलाइन कॉलेज भी शुरू हो जाएगा, वो जाएगी तब तो पूरा ठीक हो जाएगा। वो कॉलेज जाते वक्त टिफ़िन के लिए भी बना के देना है ना, जल्दी उठ के वो टाइम पे बना के दे दूँगी। अभी तो टाइम का कोई चक्कर नहीं है, आप अपने अपने टाइम पे खाएंगे, कोई भी मतलब थोड़ी देर होने से भी एडजस्ट हो जाता है। हमारे घर में ऐसे रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ऐसे ही करना है, इतना टाइम में ही करना है, ये सब नहीं है। बच्चे भी बड़े भी कोई कुछ नहीं बोलते, तो चलता है। तो कुल मिला के बात यह है कि अगले कल से मैं अच्छे से व्लॉगिंग अभी वीडियोस आ जाएगा, आप लोगों को देख लीजिएगा। हमारा साउथ इंडियन कल्चर आपको देखना है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल, सब सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल बटन प्रेस कीजिएगा, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और हमारा सब कल्चर पता चलेगा आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों से बहुत अलग है हमारा साउथ इंडियन। साउथ इंडियन मतलब मैं तो मेरा ही नॉलेज का मेरा अपना कल्चर बताऊंगी ज़्यादातर, इसीलिए मेरा कल्चर कुछ अलग है, आपको पता ही नहीं होगा। तो आप देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, भूलिएगा मत। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.